हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mluckypandey में। ये वीडियो बेसिकली पार्ट नंबर टू है। पार्ट नंबर टू उस वीडियो का जिस वीडियो के अंदर हमने आपको बताया था कि अगर आप Norcet 2022 की तैयारी कर रहे हैं और आपको अपना ड्रीम एम्स चाहिए, जोन सा भी ड्रीम एम्स चाहिए, तो उसके लिए आपको कितनी रैंक लानी पड़ेगी अपना ड्रीम एम्स के लिए। तो इस वीडियो के अंदर हमने बाकी जितने भी एम्स रह गए थे वो कवर कराए। पिछली वीडियो के हमने हमने एम्स दिल्ली, भटिंडा, भोपाल, भुवनेश्वर और जोधपुर को कवर करने की कोशिश करी थी पूरी पूरी। उसके बाद वीडियो लंबी ना हो इसलिए हमने इसका पार्ट टू बनाया है, जिसके अंदर हम बाकी के जितने एम्स हैं उनको कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए हम इस वीडियो को ना देर करते हुए जल्दी से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आप सबको भी अब जानना है कि जो हमारे ड्रीम एम्स हैं जिसके अंदर हम जाना चाहते हैं, जो हमारा सपना है उसके अंदर हमारी रैंक और कट ऑफ कितनी रहनी चाहिए कि वो एम्स हमें जो है फर्स्ट राउंड के अंदर ही अलॉट हो जाए। हमें अपनी मेहनत को किस तरीके से करना है, अपनी मेहनत को किस तरीके से लाइन पर लाना है और करना है कि हमारा जो एम्स है वो हमें अलॉट हो जाए फर्स्ट राउंड के अंदर ही। तो हमें उस मेहनत को किस डायरेक्शन में करना है, कितनी मेहनत करनी है, कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं कि हमें वो रैंक अचीव हो जाए ताकि हमें वो वाला एम्स मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। अब हमारे पास जो सबसे पहले एम्स आता है वो आता है एम्स नागपुर। कौन सा आता है? एम्स नागपुर। अब हम एम्स नागपुर का देखेंगे कि हमारे एम्स नागपुर के लिए क्या कट ऑफ रह सकती है, ठीक है, और देखेंगे, डिस्कस करेंगे इसके अंदर। जैसे पहले हमारे पास कैटेगरी आ जाती है तो हम कैटेगरी वाइज देखते हैं, you are female और you are mail की कैटेगरी में देखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम एम्स नागपुर का देखते हैं you are mail और you are female की कैटेगरी के अंदर, तो you are female के अंदर आपकी जो रैंक है एम्स नागपुर के लिए वो रहनी चाहिए कम से कम थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड के अंडर में। अगर आपकी रैंक थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड के अंडर में है तो आपको एम्स नागपुर अलॉट हो जाएगा। और यही आपकी रैंक अगर आ, क्या कहते हैं हमारी फोर्टीन हंड्रेड के अंडर में है तो आपको अनरिजर्व मेल की कैटेगरी के अंदर जो है एम्स नागपुर अलॉट हो जाएगा। अब हमारे पास यहाँ पे जो आ जाता है बेसिकली कैटेगरी वाइज आ जाते हैं, वो ओबीसी कैंडिडेट आ जाते हैं, ओबीसी फीमेल, ओबीसी मेल, ठीक है। तो अगर हम एम्स नागपुर का ओबीसी फीमेल का देखते हैं तो हम ओबीसी फीमेल का अगर देखते हैं तो हमारे पास जो है वो आ जाता है, अगर हमारी रैंक फोर थाउजेंड के अंडर में है तो हमें ओबीसी फीमेल के अंदर एम्स नागपुर के अंदर अलॉट हो जाएगा। और हमारी रैंक अगर एटीन हंड्रेड के अंदर में है तो ओबीसी कैटेगरी के अंदर हमें एम्स नागपुर अलॉट हो जाएगा। अब हमारे पास आता है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उनके लिए, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट में फीमेल और हमारे पास मेल। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर अगर आप फीमेल हैं तो आपकी रैंक अगर सेवन थाउजेंड के अंडर में है तो आपको ईजिली अलॉट हो जाएगा एम्स नागपुर। और अगर आप मेल हैं तो आपकी रैंक फोर्टीन थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड के अंडर में है तो आपको एम्स नागपुर ईजिली अलॉट हो जाएगा। अब हम चलते हैं एम्स नागपुर के लिए एससी फीमेल और एससी मेल की कैटेगरी के अंदर। तो एससी फीमेल और एससी मेल की कैटेगरी में अगर हम चलते हैं तो एससी फीमेल की जो कैटेगरी है उसके अंदर एम्स नागपुर के अंदर अगर हम देखते हैं तो हमारे पास सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड के अंडर में अगर हमारी रैंक है तो हमें ईजिली अलॉट हो जाएगा एम्स नागपुर। और हमारी जो क्या कहते हैं अगर मेल कैटेगरी के अंदर अगर हमारी रैंक टू थाउजेंड एट हंड्रेड है तो हमें ईजिली अलॉट हो जाएगा एम्स नागपुर।
अब एसटी कैटेगरी के अंदर हम चलते हैं और देखते हैं तो एसटी कैटेगरी के अंदर जो हमारी रैंक होनी चाहिए एम्स नागपुर के लिए वो होनी चाहिए हमारी 9500 के अंडर में, और एसटी मेल के लिए जो हमारी रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 7500 के अंदर में हमारी रैंक रहनी चाहिए, मतलब मेल एसटी और एसटी फीमेल के लिए। तो इस तरीके से एम्स नागपुर के अंदर कॉलेज अलॉट हो जाएगा। जो भी जिनका ड्रीम एम्स नागपुर है स्टूडेंट्स के लिए वो ये रैंक नोट कर सकते हैं। आपको अपनी रैंक को ये लानी है और इसके हिसाब से मेहनत करना है। उसके अलावा हमारे चैनल पे ऑलरेडी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड, साइकेट्रिक, ओबीजी से रिलेटेड वीडियो है और रेगुलरली हम वीडियो को डाल रहे हैं, ठीक है। और आपके लिए कोशिश कर रहे हैं कि हम रेगुलरली कुछ नॉलेजेबल वीडियोस लेके आएँ जिससे कि आपको अवेयरनेस मिले और आप अच्छे से अपने कामों को कर सके। कामों के करने का मतलब यहाँ पे है कि आप अपनी तैयारी को अच्छे से बढ़ावा दे सके और वो कामों को साइड रख के अपनी तैयारी को, क्योंकि अब हमारे पास नॉर्सेट के लिए सिर्फ चार से पाँच महीने रह गए हैं, तो हमें अच्छे से इस नॉर्सेट की तैयारी करनी है। तो इसके लिए हम रेगुलर आपके लिए वीडियो अपलोड कर रहे हैं जो आपकी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी, जो आपकी तैयारी को इन्हेंस करेगी और आपको एक बहुत अच्छा यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट देगी, जिससे कि आप अच्छी रैंक लाने में आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं दूसरी एम्स की तरफ। अब हम देखते हैं दूसरा एम्स हमारे लिए कौन सा आता है। तो अब एम्स नागपुर हो गया, अब हमारे पास आता है एम्स ऋषिकेश। एम्स ऋषिकेश का देखेंगे हम, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का रहता है एम्स ऋषिकेश, क्योंकि बहुत अच्छी जगह है उत्तराखंड की एक एम्स ऋषिकेश। तो इसके लिए तो सबसे पहले हम चलते हैं you are female category के अंदर और अब चलेंगे हम you are male category के अंदर। तो you are female category के अंदर एम्स ऋषिकेश का जो है आपकी रैंक रहनी चाहिए फोर्टीन हंड्रेड के अंदर में, और फीमेल मेल कैटेगरी के अंदर आपकी रैंक रहनी चाहिए एट हंड्रेड के अंदर में। अगर है ऐसा, क्योंकि because Rishikesh बहुत अच्छी जगह है और बहुत अच्छा कॉलेज है एम्स ऋषिकेश, तो उसका डिमांड हमेशा ज़्यादा ही रहता है। अब हमारे पास E W S candidate female और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर जो आते हैं, अब उन्हें देखेंगे हम। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर ई डब्ल्यू एस फीमेल और ई डब्ल्यू एस मेल, ठीक है। तो ई डब्ल्यू एस मेल के अगर हम देखते हैं तो ई डब्ल्यू एस फीमेल और मेल के लिए ऋषिकेश के अंदर जो रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए थर्टी नाइन हंड्रेड के अंडर में, और ई डब्ल्यू एस फीमेल के लिए जो, सॉरी, फीमेल के लिए जो रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड के अंदर में, और मेल के लिए जो रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए नाइन थाउजेंड फिफ्टी के अंडर में। अगर आपकी रैंक इतनी होती है तो आपको ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर ईजिली एम्स ऋषिकेश अलॉट हो जाएगा। अब हम चलते हैं ओबीसी कैटेगरी के अंदर, तो ओबीसी फीमेल और ओबीसी मेल का अगर हम देखते हैं तो ओबीसी कैटेगरी के अंदर हम देखते हैं ओबीसी फीमेल ओबीसी मेल को, तो अब हम देखें तो कितनी रैंक रह सकती है। इसके ऊपर हम देखें तो ओबीसी फीमेल के लिए हमारी रैंक होनी चाहिए थ्री थाउजेंड और मेल कैटेगरी के लिए रैंक होनी चाहिए फोर्टीन हंड्रेड। अगर इतनी रैंक आती है तो आपको ईजिली मिल जाएगा। अब एससी कैटेगरी के कैंडिडेट आ जाते हैं हमारे पास, एसटी फीमेल और एसटी मेल के अंदर। ये सारा हम एट्टी ट्वेंटी रेशियो को मद्देनजर रखे हुए आपको बता रहे हैं, तो आपको इन सारी चीज़ों पे ध्यान रखना है, ठीक है। एससी मेल एससी फीमेल की जो भी रैंकिंग है इस चीज़ पे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो एससी फीमेल और मेल के लिए आपकी रैंक रहनी चाहिए फोर थाउजेंड के अंडर में, और जो ये एस सी मेल है उनके लिए रैंक रहनी चाहिए टू थाउजेंड के अंडर में। अब यहाँ पे हमारे पास एस टी कैटेगरी के कैंडिडेट जो आ जाते हैं उनका देखेंगे हम। तो एस टी कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट है फीमेल और मेल, उनके लिए अगर हम देखते हैं तो उनकी रैंक रहनी चाहिए सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अंडर में, और एस टी जो मेल है उनकी रैंक रहनी चाहिए थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अंडर में। अगर आपकी इतनी रैंक आती है तो आपको ईजिली एम्स ऋषिकेश मिल जाएगा। अब हम चलते हैं, देखते हैं एम्स बीबी नगर का, देखते हैं कि एम्स बीबी नगर के लिए हमारी क्या रहनी चाहिए। तो एम्स बीबी नगर का अगर हम देख लेते हैं तो जैसे कि आप जानते हैं एम्स बीबी नगर भी अभी न्यूली फंक्शनल एम्स में से एक है जो कि फंक्शनल होगा, धीरे धीरे फंक्शनल हो रहा है। इस साल भी उसके अंदर रिक्रूटमेंट हुई है नर्सिंग ऑफिसर की, आने वाले टाइम में भी होगा। तो एम्स बीबी नगर के अगर हम देख लेते हैं तो यहाँ पे हमारे पास you are male category और you are female category की है, मतलब you are female और you are male category के अंदर हम देखते हैं तो you are female category के अंदर जो एम्स बीबी नगर की जो रैंक आपको रह सकती है, जो आपको लानी पड़ सकती है, वो आपको नाइन हंड्रेड के अंदर, क्योंकि कट ऑफ इसकी थोड़ी ज़्यादा हाई जा रही है और इन डिमांड के चक्कर में जो वहाँ के लोकल स्टूडेंट्स हैं उन पर यहाँ पे बीबी नगर पे बहुत ज़्यादा डिमांड है एम्स की, मतलब नर्सिंग ऑफिसर्स की, कि वहाँ जॉब लग जाए हमारी, तो इसलिए इसकी कट ऑफ थोड़ी हाई जाती है। तो जो जनरल कैटेगरी के लिए उनके लिए नाइन हंड्रेड के राउंड में रहनी चाहिए, और डिपेंड करता है सीट्स भी कितनी आएगा, क्या पता सीट ज़्यादा हो तो कई बार कट ऑफ ऊपर भी चली जाती है, पर हमें इतना मिनिमम लेके चलना है, हमें एक सेफ साइड लेके चलना है कि अगर हमने एक सेफ साइड ले लिया तो हमें अगर ज़्यादा भी आ जाती है, अगर एम्स ज़्यादा निकालता है तब तो हमारा हो ही जाएगा, लेकिन अगर हमने सेफ साइड लेके चल लिया तो कम में भी हमारा डेफिनेटली चांस बढ़ जाएगा कि हमें वो एम्स मिल जाएगा। और एम्स मेल के लिए जो है सिक्स हंड्रेड के अंदर में रैंक होना चाहिए। अब हमारे पास आता है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर अगर हम देखते हैं, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर अगर हम देखें मेल और फीमेल का, तो फीमेल का जो हमारे पास रैंक रहना चाहिए वो बीबी नगर के लिए वो रहना चाहिए फाइव थाउजेंड के अंडर में, और जो मेल कैटेगरी के कैंडिडेट है उनके लिए रहना चाहिए टू थाउजेंड के अंडर में। अब हमारे पास आ जाते हैं ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट। ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट का हम देख लेते हैं फीमेल का और मेल का। तो ओबीसी कैटेगरी के अंदर बीबी नगर के अगर हम देखते हैं तो हमारी रैंक रहनी चाहिए six thousand fifty, sorry six hundred fifty, sixteen hundred fifty, और हमारे पास क्या कहते हैं जो मेल कैटेगरी के लिए रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए सेवन हंड्रेड के अराउंड में ओबीसी कैटेगरी के अंदर। अब हमारे पास आ जाते हैं एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स। जो एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं उसके अंदर जो फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट और मेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए ये क्या कहते हैं जो क्या कैटेगरी रह सकती है तो वो हम देखें तो हमारे पास जो एससी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए जो रैंक रहनी चाहिए वो फोर थाउजेंड वन हंड्रेड के अराउंड में रहनी चाहिए, और जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए ट्वेंटी वन हंड्रेड के अंडर में रहनी चाहिए रैंक। तो आपको बीबी नगर कॉलेज अलॉट हो जाएगा एम्स का। अब हम देखते हैं एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट को, तो एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए जो हमारी रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, और मेल कैटेगरी के लिए जो एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट है एम्स बीबी नगर के लिए सारा इन्फॉर्मेशन है वो रहनी चाहिए फोर थाउजेंड वन हंड्रेड। अगर आपकी रैंक इतनी है और आप इतनी लेके आते हैं, अचीव करते हैं, तो आपको, और आपका एम्स बीबी नगर का ड्रीम है तो आपको ईजिली एम्स बीबी नगर मिल जाएगा। तो आपको किस रैंक पे काम करना है वो आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं एम्स रायपुर की तरफ, देखते हैं एम्स रायपुर के लिए हमें क्या क्या कट ऑफ लेने की जरूरत पड़ सकती है। तो जैसे कि आप जानते हैं एम्स रायपुर भी एक बहुत अच्छा एम्स है और बहुत अच्छा फंक्शनल है। तो इस तरीके से अब हम रायपुर की देख लेते हैं कि अगर जिस कैंडिडेट का ड्रीम एम्स रायपुर है उस कैंडिडेट को कितनी जो है लानी चाहिए, कट ऑफ कितनी रहनी चाहिए। तो एम्स ड्रीम ड्रीम एम्स रायपुर के लिए हमारे पास जो यूआर कैटेगरी के कैंडिडेट है फीमेल और यूआर कैटेगरी के जो कैंडिडेट है मेल, उनके लिए जो कट ऑफ रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 3500 फीमेल कैटेगरी के लिए और मेल कैटेगरी के लिए रहनी चाहिए 2000, ठीक है। ये चीज़ है एम्स रायपुर का। अगर हम यही चले जाते हैं फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर भी हमारे पास दो डिवाइडेड है, फीमेल एंड मेल। तो मेल कैट फीमेल कैटेगरी के अंदर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर जो रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 8300 और फीमेल कैटेगरी मेल कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उनके लिए जो रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 4000, ठीक है। इस चीज़ को नोट कर लेंगे आप जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं। अब हमारे पास ओबीसी कैटेगरी के जो कैंडिडेट आ जाते हैं उनका देख लेते हैं। तो ओबीसी कैटेगरी के लिए भी हमारे पास जो फीमेल है और मेल है उनकी जो रैंक रहनी चाहिए एम्स रायपुर के लिए वो रहनी चाहिए 4500 और हमारे पास जो एम्स रायपुर के कैंडिडेट है उनके लिए 2000, मेल कैटेगरी के जो कैंडिडेट है ओबीसी के उनके लिए 2200। अगर हम एसटी कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं, एससी कैटेगरी के अंदर अगर हम आ जाते हैं तो देखते हैं हमारे पास एम्स रायपुर के अंदर जो रहनी चाहिए वो रैंक रहनी चाहिए 6800 के अराउंड में, और मेल कैटेगरी के लिए ये फीमेल कैटेगरी का है, मेल कैटेगरी के लिए जो रैंक रहनी चाहिए उसके अंदर वो रहनी चाहिए 3300 के अराउंड में। अगर आपकी रैंक रहती है और एसटी कैटेगरी के आप है तो आपको ईजिली एम्स रायपुर अलॉट हो जाएगा। अब हम एसटी कैटेगरी के लिए देखते हैं यहाँ पे हमारा एम्स रायपुर के लिए, तो एसटी कैटेगरी के लिए हमारे पास एम्स रायपुर के लिए हमारी रैंक रहनी चाहिए 9100 और मेल फीमेल कैटेगरी का है ये, और मेल कैटेगरी के लिए जो हमारे पास रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 8000 के अंडर। 8000 के अंदर अगर हमारी रैंक है तो हमें ज़रूर एम्स रायपुर जो हमारा ड्रीम कॉलेज होगा वो हमें ईजिली मिल जाएगा। तो आपको इसको नोट कर लेना है सारी चीज़ों को कि क्या क्या रैंक कितनी कितनी कैंडिडेट्स को लेके आनी है अगर हमें जो भी उनका ड्रीम एम्स से चाहिए, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं एम्स पटना की तरफ। अगर किसी का ड्रीम है एम्स पटना तो एम्स पटना के लिए वो किस हिसाब से मेहनत करेंगे, कितनी उनकी रैंक होनी चाहिए कि उनको ईजिली मिल जाएगा। एम्स पटना, ड्रीम एम्स पटना, इसकी तरफ आपको जो रहना चाहिए रुझाव वो क्या रहना चाहिए, रैंक कितनी रैंक के लिए हमें लड़ाई करनी है वो देखेंगे हम। एक तरीके से ये वॉर ही होता है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है। अगर हम इस वॉर के अंदर सक्सेस होते हैं तो हमें मन चाही जो है, जैसे क्या करते थे वॉर जीतने के बाद मन चाहे राज्य मिल जाता था, उसी तरह वॉर जीतने के बाद हमें जो हमारी मन चाही पोस्ट है नर्सिंग ऑफिसर की वो मिल जाएगी। तो एम्स एम्स के अंदर अगर हम देखते हैं एम्स पटना के अंदर, तो उसकी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 3600 और हमारे पास जो कैटे, क्या कहते हैं मेल कैटेगरी के लिए रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए 2000 के अराउंड में रहनी चाहिए रैंक। अब अगर हम ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट की बात करते हैं यहाँ पे, तो हमारे पास ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के अंदर हमारे पास फीमेल और मेल कैटेगरी के कैंडिडेट दोनों आ जाते हैं। तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर एम्स पटना के लिए जो हमारे पास रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए एट थाउजेंड के अराउंड में, और मेल कैटेगरी के लिए रैंक रहनी चाहिए थर्टी सिक्स हंड्रेड के अराउंड में, मतलब थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के अराउंड में। ओबीसी कैटेगरी के लिए हम बात कर लेते हैं अब, तो ओबीसी कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट हैं फीमेल और मेल, उनके लिए क्या रैंक रहनी चाहिए, किस तरीके से उनको तैयारी करनी है, वो चीज़ हम देखेंगे। तो वो हमारे पास जो भी चीज़ है एम्स पटना के लिए वो है हमारे पास अराउंड हमारे पास फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड की रैंक रहनी चाहिए ओबीसी कैटेगरी के अंदर एम्स पटना के लिए, और मेल कैटेगरी के लिए टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड के अराउंड में रैंक रहनी चाहिए। अब हमारे पास यहाँ पे आ जाते हैं एससी कैटेगरी के कैंडिडेट की। एससी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए हमारे पास क्या रहेगा, तो अगर हम एससी कैटेगरी के कैंडिडेट को यहाँ पे देख लेते हैं तो हमारे पास जो एससी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं एम्स पटना के लिए, उनके लिए रैंक रहनी चाहिए seven thousand two hundred female category के लिए, और मेल कैटेगरी के लिए जो हमारे पास रैंक रहनी चाहिए एससी कैंडिडेट के लिए, जैसा कि आप जानते हैं, वो रहनी चाहिए हमारे पास five three thousand five hundred के अराउंड में मेल कैटेगरी के लिए। अब हमारे पास एम्स पटना के लिए ड्रीम एम्स पटना के लिए जो एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट है उनके लिए जो हमें तैयारी करनी है, अपनी किस रैंक के लिए लड़ाई करनी है, वो रैंक है हमारी टेन थाउजेंड टेन थाउजेंड के अराउंड में अगर हमारी रैंक आती है तो हमें ईजिली एम्स पटना के अंदर एसटी कैटेगरी के अंदर मिल जाएगा। और एसटी कैटेगरी के अंदर ये फीमेल का रैंक है और मेल के रैंक के लिए नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के अराउंड में आपकी रैंक रहनी चाहिए, तो आपको बहुत ईजिली कॉलेज मिल जाएगा। ये है मेल कैटेगरी के लिए और यह है फीमेल कैटेगरी के लिए। तो चारों हमने कवर किया कैटेगरी वाइज। एम्स पटना, जिनका ड्रीम एम्स पटना है उनके लिए कट ऑफ है, आप इन कट ऑफ्स को नोट कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बढ़ा सकते हैं अच्छे से। अब हमारे पास जैसे कि आपने देखा हमारे पास एम्स नागपुर हो गया, पटना हो गया, रायपुर हो गया, ऋषिकेश हो गया, बीवी नगर हो चुका है। अब हमारे पास बचे हैं एम्स मंगलागिरी। तो अगर हम एम्स मंगलागिरी की देखते हैं जो कि बहुत अच्छा एम्स है और इन डिमांड एम्स रहा है काफ़ी टाइम से, एम्स मंगलागिरी, उनकी हम देख लेते हैं कि किस तरीके से क्या रहने वाली है कट ऑफ। ठीक है, तो एम्स मंगलागिरी के लिए जिनका चाहिए, जिनका ड्रीम है एम्स मंगलागिरी, उस ड्रीम के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। अगर वो अनरिजर्व कैटेगरी फीमेल है और अनरिजर्व कैटेगरी मेल है तो उनके लिए क्या रैंक रहनी चाहिए, तो उनके लिए रैंक रहनी चाहिए एटीन हंड्रेड के अराउंड में। अगर आपकी रैंक रहती है तो आपको एम्स मंगलागिरी ईजिली अलर्ट हो जाएगा। और थाउजेंड के अराउंड में मेल कैटेगरी के कैंडिडेट है तो उनके लिए रहनी चाहिए, तो उनको भी एम्स ईजिली मंगलागिरी अलॉट हो जाएगा। अगर हम ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर आते हैं और देखते हैं कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर फीमेल और मेल की क्या सिचुएशन रह सकती है, तो अगर हम उसको देखते हैं तो हमारे पास एम्स मंगलागिरी के अंदर जो रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड के अराउंड में फीमेल कैटेगरी के लिए, और मेल कैटेगरी के लिए रैंक रहनी चाहिए फोर थाउजेंड वन हंड्रेड के अराउंड में। यहीं अगर हमारे पास आ जाते हैं ओबीसी कैंडिडेट, तो ओबीसी कैंडिडेट के फीमेल और मेल के लिए अगर हम देखते हैं तो हमारे पास रैंक रहनी चाहिए मंगलागिरी के अंदर में थ्री थाउजेंड फीमेल कैटेगरी के लिए, और हमारे मेल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए रहनी चाहिए थर्टीन हंड्रेड के अराउंड में रैंक। अब हम आते हैं एससी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए, जो हमारे एससी कैटेगरी के जो फीमेल कैंडिडेट हैं और मेल कैंडिडेट है, तो एससी कैटेगरी के जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए रैंक रहनी चाहिए फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड, और जो मंगलागिरी के अंदर कैंडिडेट है हमारे उनके लिए थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड के अराउंड में रैंक रहनी चाहिए। अगर आपकी रैंक इतनी है तो आपको एम्स मंगलागिरी ईजिली अलॉट हो जाएगा। अब हमारे पास जो एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट है एम्स मंगलागिरी के लिए, उनके अंदर हम देखते हैं तो हमारे पास जो रैंक रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए टेन थाउजेंड टू हंड्रेड के अराउंड में, और जो हमारे पास एम्स मंगलागिरी के मेल कैटेगरी के कैंडिडेट है उनके लिए रैंक रहनी चाहिए टेन थाउजेंड के अराउंड में। अगर आपकी रैंक इतनी रहती है तो आपको एम्स मंगलागिरी एसटी कैटेगरी के अंदर ईजिली मिल जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ जिनका ड्रीम एम्स मंगलागिरी है उन्होंने सारे रैंक नोटिस कर ली होगी और कहीं पे, ताकि वो अच्छे से अपनी अब रैंक की तैयारी कर सके जो भी उनको कॉलेज अलॉट होने वाला है। अब हमारे पास जो मेन एम्स अब हमारे पास जो फ़िलहाल है, जो फंक्शनल है, जिनके अंदर हो रहा है कॉलेज अलॉट हो रहे हैं, वो अब हमारे पास चार पाँच ही रह गए हैं। तो अब हम उनको फटाफट से उनके अंदर भी हम देख लेते हैं कि किस तरीके से रहने वाला है। तो जैसे कि हम ऑलरेडी हमारे पास अब आ रहा है, हमारे पास नंबर आता है एम्स गोरखपुर का, जिसकी अभी तक कोई भी जो है नोटिफिकेशन काफ़ी देर लग रही थी आने के अंदर, लेकिन अभी तक उसकी काफ़ी नोटिफिकेशंस आ गई हैं ज्वाइनिंग वगैरह के लिए। तो जो इक्कीस के कैंडिडेट अगर कोई ये वीडियो देख रहा है तो आपकी ज्वाइनिंग वगैरह का नोटिस एम्स गोरखपुर की तरफ से आ चुका है, यहाँ तक पता होगा। अभी सबसे ज़्यादा दिक्कत एम्स भटिंडा वालों कैंडिडेट को हो रही है, तो जिनका ड्रीम एम्स है गोरखपुर उनके लिए है ये, ठीक है। तो इसके अंदर एम्स गोरखपुर के अंदर अनरिजर्व फीमेल और अनरिजर्व मेल कैटेगरी के कैंडिडेट को हम देखेंगे तो अनरिजर्व मेल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए उनको जो रैंक लानी पड़ेगी वो लानी पड़ेगी थ्री थाउजेंड के अंडर में, और जो मेल मेल कैटेगरी के कैंडिडेट है उनके लिए उनको रैंक लानी पड़ेगी एटीन हंड्रेड के अंडर में। अगर आपको आती है तो एम्स गोरखपुर आपको इजीली अलॉट हो जाएगा। E W S category candidate का अगर हम देखते हैं तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर फीमेल कैटेगरी और मेल कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उनके लिए क्या रैंक रहनी चाहिए, तो एम्स गोरखपुर के अंदर एम्स फीमेल की जो रैंक है वो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रहनी चाहिए, और जो कैंडिडेट है उनके लिए थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड के अराउंड में रहनी चाहिए। जो ओबीसी कैटेगरी के हमारे पास कैंडिडेट है जो फाइट करेंगे Norcet 2022 में, उनको कितनी रैंक लानी है कि उनको गोरखपुर मिल जाए, तो उनके लिए रैंक लानी चाहिए उनको फीमेल कैटेगरी के लिए। और मेल कैटेगरी के लिए अगर हम देखते हैं तो फीमेल कैटेगरी वाले कैंडिडेट को लानी चाहिए फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड में, और एम्स जो मेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको लानी चाहिए टू थाउजेंड के अराउंड में। ओबीसी कैंडिडेट जो भी हैं एम्स गोरखपुर की तरफ से, जिनका ड्रीम है एम्स गोरखपुर। अब एसटी कैटेगरी के साथ जो हमारे पास कैंडिडेट है उनके लिए होनी चाहिए सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड के अराउंड में, और हमारे पास जो एम्स गोरखपुर के लिए फाइट कर रहे हैं मेल कैंडिडेट, एससी कैटेगरी के अंदर मेल कैंडिडेट, उनके लिए जो हमारे पास है वह थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड में। अब हमारे पास एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट आ जाते हैं जो एम्स गोरखपुर के लिए फाइट करेंगे, जिनको चाहिए जिनको चाहिए कि हमें एम्स गोरखपुर अलॉट हो जाए, उनके लिए जो हमारे पास फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट है और मेल कैटेगरी के कैंडिडेट है उसके लिए आपके पास रैंक होनी चाहिए टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, और मेल कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उनके लिए रैंक रहनी चाहिए एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
ठीक है, तो इस चीज़ को आपको नोट नोट कर लेना है अच्छे से। अब हमारे पास मैंने आपको जो एम्स बताए हैं इनको आपको अच्छे से नोट कर लेना है, जिनका ड्रीम है ये इन सारे एम्स में जाने का वो आपको नोट कर लेना है बिल्कुल ही, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ इसके अंदर मैंने काफ़ी एम्स हमारे पास कवर कर लिए हैं। अब हमारे पास जो एक सेपरेट वीडियो के अंदर हम AIIMS Deoghar, AIIMS Bilaspur, AIIMS Rajkot और एम्स विजयपुर की हम बात करेंगे, क्योंकि ये एम्स थोड़े से नए फंक्शनल है, तो इसके अंदर कैटेगरी वाइज जो कैंडिडेट सेलेक्ट हो रहे हैं उनमें थोड़ा सा रैंकिंग के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है। तो इसके अंदर अलग से हम बात करेंगे, इस वीडियो के अंदर डीपली देखेंगे एम्स देवगढ़ के बारे में, एम्स बिलासपुर के बारे में, एम्स राजकोट के बारे में और एम्स विजयपुर के बारे में। प्लस हम सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को भी कवर करने की कोशिश करेंगे कि अगर उनकी वैकेंसी नॉर्सेट के साथ ही निकलती है अगले साल तो किस तरीके से आपको अपनी मेहनत करनी है और कितनी रैंक आपकी होनी चाहिए कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल अलॉट हो जाए। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो का सेकंड पार्ट था, आपको बहुत अच्छा लगा होगा और ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को प्लीज़ Like कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर दीजिए और भी नॉर्सेट रिलेटेड 2022 की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। ठीक है, और इसका थर्ड पार्ट बहुत ही जल्दी आएगा आपके लिए। आपको इस वीडियो को बहुत अच्छे से शेयर करना है, प्यार देना है। और अगर अभी तक अभी तक आपके फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है वीडियो का, जिसके अंदर हमने और एम्स दिल्ली वगैरह कवर करें, तो आप उन वीडियो को जाके देख सकते हैं। उसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। इवन आई बटन पे आप क्लिक करके देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव प्लीज़ उसको Like और Subscribe जरूर करिएगा। Thank you, thank you so much.